Welcome to Mazid science. आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Mazid science में। सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और प्रेस द बेल आइकन. वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड कमेंट ज़रूर करिएगा।
नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Mazid science पर। आज हम आपके लिए लेकर आए प्रधानमंत्री से जुड़े सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर, जो कि हमारा पार्ट नंबर टू है। बाकी वन पार्ट हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। इन पार्ट को देखने के लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। Most important question all competition exam. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं फटाफट। दोस्तों आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, वह प्रधानमंत्री कौन थे जिन्होंने संसद सत्र में उपस्थित हुए बिना ही अपना त्यागपत्र दे दिया था? हमारे पास फोर ऑप्शन है मोरारजी देसाई, श्रीमती इंदिरा गांधी, चौधरी चरण सिंह या लाल बहादुर शास्त्री। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी यानी चौधरी चरण सिंह एक ऐसे प्रधानमंत्री थे जिन्होंने संसद सत्र में उपस्थित हुए बिना ही अपना त्यागपत्र दे दिया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामूहिक रूप से मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है? हमारे पास फोर ऑप्शन राष्ट्रपति के प्रति, प्रधानमंत्री, लोकसभा या संसद। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी यानी लोकसभा के प्रति। सामूहिक रूप से मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंत्रिपरिषद व्यक्तिगत रूप से उत्तरदायी होता है। हमारे पास फोर ऑप्शन राष्ट्रपति के प्रति, प्रधानमंत्री, लोकसभा के अध्यक्ष के प्रति या संसद के प्रति। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी राष्ट्रपति के प्रति। मंत्रिपरिषद व्यक्तिगत रूप से राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है, न कि प्रधानमंत्री के। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंत्रिमंडल का गठन कौन करता है? हमारे पास फोर ऑप्शन है मंत्रिपरिषद, सिर्फ केंद्रीय मंत्रीगण, केंद्रीय तथा राज्य मंत्रीगण या ये सभी। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर बी यानी सिर्फ केंद्रीय मंत्रीगण मंत्रिमंडल का गठन करता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? हमारे पास फोर ऑप्शन है गुलजारी लाल नंदा, जगजीवन राम, सी राजगोपालचारी या सरदार वल्लभ भाई पटेल। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर डी यानी सरदार वल्लभ भाई पटेल स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री थे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसे प्रधानमंत्री जिनके विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया। हमारे पास फोर ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, मोरारजी देसाई, इंदिरा गांधी या लाल बहादुर शास्त्री। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी जवाहरलाल नेहरू एक ऐसे प्रधानमंत्री थे जिनके विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, संघीय मंत्रिपरिषद अपने आचरण के लिए किसके प्रति उत्तरदायी होता है? हमारे पास फोर ऑप्शन है राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा या संसद।
दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर बी यानी लोकसभा के प्रति। संघीय मंत्रिपरिषद अपने आचरण के लिए लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है, न कि राज्यसभा के प्रति। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय गणराज्य में वास्तविक कार्यकारी प्राधिकार निम्नलिखित में से किसके पास होता है? हमारे पास फोर ऑप्शन, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष या मंत्रिपरिषद। दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर डी यानी मंत्रिपरिषद। भारतीय गणराज्य में वास्तविक कार्यकारी प्राधिकार मंत्रिपरिषद के पास होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान के अनुच्छेद 75 थ्री के अनुसार मंत्रिपरिषद निम्नलिखित में से किसके प्रति सामूहिक रूप से जिम्मेदार होता है? हमारे पास फोर ऑप्शन, राष्ट्रपति, संसद, लोकसभा या राज्यसभा। दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर सी यानी लोकसभा के प्रति। भारत के संविधान के अनुच्छेद 75 थ्री के अनुसार मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति जिम्मेदार होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 74 और 75 किन विषयों पर विचार करते हैं? हमारे पास फोर ऑप्शन है, मंत्रिपरिषद, लोकसभा के सदस्य, भारत के राष्ट्रपति या मंत्रिमंडल के सदस्य। दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी मंत्रिपरिषद के प्रति। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 74 और 75 मंत्रिपरिषद के विषयों पर विचार करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, संघीय मंत्रिपरिषद से पद त्याग करने वाला पहला मंत्री कौन था? हमारे पास फोर ऑप्शन, सरदार वल्लभ भाई पटेल, आचार्य जे बी कृपलानी, गोपाल स्वामी या श्यामा प्रसाद मुखर्जी। दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर डी यानी श्यामा प्रसाद मुखर्जी। संघीय मंत्रिपरिषद से पद त्याग करने वाला पहला मंत्री श्यामा प्रसाद मुखर्जी थे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री कौन थे? हमारे पास फोर ऑप्शन है, doctor John Mathai, C D Deshmukh, Jairam Das या सी राजगोपालचारी। दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी डॉक्टर जॉन मथाई स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री थे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी तक पद पर रहते हुए कितने प्रधानमंत्रियों की मृत्यु हुई है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, दो की, तीन की, चार की या पाँच की। दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर बी यानी तीन की। अभी तक पद पर रहते हुए तीन प्रधानमंत्रियों की मृत्यु हुई है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंत्रिपरिषद में कितने स्तर के मंत्री होते हैं? हमारे पास फोर ऑप्शन है, एक, दो, तीन या चार। दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर सी यानी तीन प्रकार के मंत्रिपरिषद में तीन स्तर के मंत्री होते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के केंद्रीय मंत्रिपरिषद की बैठक की अध्यक्षता कौन करते हैं? हमारे पास फोर ऑप्शन, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या मंत्रिपरिषद के सदस्य बारी बारी से। दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर सी यानी प्रधानमंत्री। भारत के केंद्रीय मंत्रिपरिषद की बैठक भारत के प्रधानमंत्री करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित प्रावधानों में से कौन सा प्रावधान मंत्रिपरिषद की नियुक्ति तथा पदच्युति को विचेत करता है? हमारे पास फोर ऑप्शन, अनुच्छेद सेवेंटी, अनुच्छेद सेवेंटी टू, अनुच्छेद सेवेंटी फोर या अनुच्छेद सेवेंटी फाइव।
दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर डी यानी अनुच्छेद 75। भारतीय संविधान के से अनुच्छेद 75 में मंत्रिपरिषद की नियुक्ति तथा पदच्युति को विचेत करता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोई व्यक्ति संसद के किसी भी सदन का सदस्य होते हुए बिना केंद्र में कितनी अवधि तक मंत्री रह सकता है? हमारे पास फोर ऑप्शन, तीन महीने तक, छह महीने तक, एक वर्ष तक या जब तक चाहे रह सकता है। दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर बी यानी छह महीने तक। कोई व्यक्ति संसद के किसी भी सदन का सदस्य हुए बिना केंद्र में अधिकतम छह महीने की अवधि तक मंत्री रह सकता है, अन्यथा इसके बाद उसका मंत्री पद बर्खास्त कर दिया जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब तक लोकसभा में प्रस्तुत अविश्वास प्रस्ताव सर्वाधिक बार किस प्रधानमंत्री की सरकार के खिलाफ रखे गए हैं? हमारे पास फोर ऑप्शन है, जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, इंदिरा गांधी या अटल बिहारी वाजपेयी। दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर सी यानी इंदिरा गांधी। अब तक लोकसभा में प्रस्तुत अविश्वास प्रस्ताव सर्वाधिक बार प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की सरकार के खिलाफ रखे गए हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रस्ताव भारत में मंत्रिपरिषद रख सकती है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, अविश्वास प्रस्ताव, भर्त्सना प्रस्ताव, स्थगन प्रस्ताव या विश्वास प्रस्ताव। दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर डी यानी विश्वास प्रस्ताव। विश्वास प्रस्ताव एक ऐसा प्रस्ताव है जो भारत में मंत्रिपरिषद रख सकती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में प्रशासन पर विधायी नियंत्रण का एक साधन नहीं है? हमारे पास फोर ऑप्शन, संसद का विघटन होना, संकल्प, प्रश्न या अविश्वास प्रस्ताव। दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी सदन का विघटन होना भारत में प्रशासन पर विधायी नियंत्रण का एक साधन नहीं है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, संघीय मंत्रिपरिषद में सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, राज्यसभा की कुल सदस्य का 15 परसेंट, लोकसभा की कुल सदस्य का 15 परसेंट या संसद की कुल सदस्यों की संख्या का 15 परसेंट या कोई प्रतिबंध नहीं है। दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर बी यानी लोकसभा की कुल सदस्य की संख्या का 15 प्रतिशत संघीय मंत्रिपरिषद में सदस्यों की अधिकतम संख्या हो सकती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत की प्रथम मंत्रिपरिषद में प्रधानमंत्री सहित कुल कितने सदस्य थे? हमारे पास फोर ऑप्शन है, इक्कीस, उनतीस, छत्तीस या तिरतालीस सदस्य। दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर सी यानी छत्तीस सदस्य। स्वतंत्र भारत की प्रथम मंत्रिपरिषद में प्रधानमंत्री सहित कुल छत्तीस सदस्य थे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम मंत्रिमंडल में केंद्रीय शिक्षा मंत्री कौन थे? हमारे पास फोर ऑप्शन है, गुलजारी लाल नंदा, सरदार वल्लभ सिंह, मौलाना अब्दुल कलाम या सी डी देशमुख।
दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर सी यानी मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद स्वतंत्र भारत के प्रथम मंत्रिमंडल में केंद्रीय शिक्षा मंत्री थे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में स्वतंत्रता के पश्चात प्रथम मंत्रिमंडल का कानून मंत्री कौन था? हमारे पास फोर ऑप्शन है K M Munshi, S P Mukherjee, Baldev Singh या बी आर अंबेडकर। दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर डी यानी बी आर अंबेडकर यानी भीमराव अंबेडकर भारत में स्वतंत्रता के पश्चात प्रथम मंत्रिमंडल का कानून मंत्री थे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का वह प्रधानमंत्री जिसने एक संसद की हैसियत से संसद के उन सभी संयुक्त अधिवेशनों में उपस्थित दर्ज कराए जो स्वतंत्र भारत के इतिहास में अब तक संपन्न हुए हैं। हमारे पास ऑप्शन है इंदिरा गांधी, अटल बिहारी वाजपेयी, चंद्रशेखर या वीपी सिंह। दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर बी यानी अटल बिहारी वाजपेयी। भारत का वह प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी थे जिसने एक संसद की हैसियत से संसद के उन सभी संयुक्त अधिवेशनों में उपस्थित दर्ज कराई थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नरेंद्र मोदी जी का जन्म कब और किस स्थान पर हुआ था? दोस्तों, इस क्वेश्चन को इसलिए डाला गया है क्योंकि फिलहाल में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी है और कंपटीशन एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इसलिए इन क्वेश्चन को इसमें वीडियो में डाला गया है। तो हमारा क्वेश्चन है, नरेंद्र मोदी का जन्म कब और किस स्थान पर हुआ था? हमारे पास फोर ऑप्शन है, सत्रह सितंबर 1950 को मेहसाणा जिला गुजरात में, ऑप्शन बी 12 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बोटाद जिला अहमदाबाद में, ऑप्शन सी 19 सितंबर 1950 को अरावली जिला जो कि गुजरात में है, और ऑप्शन नंबर डी 17 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन में मोरबी जिला, ये भी आपका गुजरात में है। दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी 17 सितंबर 1950 को मेहसाणा जिला जो कि गुजरात में स्थित है, नरेंद्र मोदी जी का जन्म हुआ था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नरेंद्र मोदी ने गुजरात के मुख्यमंत्री के रूप में कब से कब तक कार्य किया? हमारे पास फोर ऑप्शन है, 2001 से 2010 के बीच में, 2001 से 2013 के बीच में, 2001 से 2014 तक या 2001 से 2015 तक। दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर सी यानी 2001 से 2014 के बीच में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात के मुख्यमंत्री के रूप में कार्य किया। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नरेंद्र मोदी ने निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक लिखी है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, प्रेम तीर्थ, सोशल हार्मोनी, सामाजिक या उपरोक्त सभी। दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर डी यानी उपरोक्त सभी। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रेम तीर्थ, सोशल हार्मोनी, सामाजिक ये सभी पुस्तक लिखी हुई है। इसके अलावा कुछ और अन्य पुस्तक भी लिखी गई है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किंग सुंग नाग द्वारा लिखित नरेंद्र मोदी को समर्पित पुस्तक का नाम निम्नलिखित में से कौन सा है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, the Namo story a political life, option B Narendrayaan story of Narendra Modi, option C the man of the moment या option number D Modi common man PM.
दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी the Namo story a political life King Song Nag द्वारा लिखित नरेंद्र मोदी को समर्पित पुस्तक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोर्ब्स वर्ल्ड की सबसे शक्तिशाली लोगों की सूची में 2018 में नरेंद्र मोदी की रैंक क्या थी? हमारे पास फोर ऑप्शन है, आठवां नंबर, नौवां, दसवां या ग्यारहवां। दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर बी यानी नौवां। फोर्ब्स वर्ल्ड की सबसे शक्तिशाली लोगों की सूची में यानी 2018 की सूची में नरेंद्र मोदी जी का स्थान नौवें नंबर पर था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व के किस स्थान पर नरेंद्र मोदी की मोम की प्रतिमा का अनावरण एक संग्रहालय में किया गया था? हमारे पास फोर ऑप्शन है, कनाडा, लंदन, अफगानिस्तान या सऊदी अरब में। दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर बी यानी लंदन में। विश्व के लंदन नामक स्थान पर नरेंद्र मोदी की मोम की प्रतिमा का अनावरण एक संग्रहालय में किया गया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो आप सभी के लिए है, कृपया कमेंट करके जरूर बताइएगा, नरेंद्र मोदी भारतीय जनता पार्टी में कब शामिल हुए थे? हमारे पास और ऑप्शन उन्नीस सौ सतासी, नब्बे में, उन्नीस सौ बानवे में या उन्नीस सौ पचानवे में। दोस्तों, कमेंट करके जरूर बताइएगा नरेंद्र मोदी भारतीय जनता पार्टी में कब शामिल हुए थे। दोस्तों, आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा Mazid science को। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।